क्या आपको रात में नीन ठीक से नहीं आती या फिर एक बार नीन खुल जाने के बाद दुबारा नीन दी नहीं आती कैई बार नीन ना आने की समस्यत नी गंबीर हो जाती है कि यह हमारी मानसिक सिहत को पिरभावित कर सकती है ऐसे में अगर आप भी नीन से समबंदिद ऐसी किसी समस्या से जूज रहे हैं तो आप यह उपाय जरूर अपनाए बेड टाइम बहले ही आपका रूटीन कितना भी व्यस्त क्यों नहों लेकिन अच्छी नीन आए इसके लिए सबसे जरूरी है कि आप अपने सोने का एक समय तै करें इससे आपके सरीर के सोने और उठने का चक्र संतुलित हो जाता है बहले ही आपको थोड़ी दिक्कत होगी लेकिन नियमित रूप से एकने धारी समय पर अगर आप सोने कोशिश करेंगे तो यह आपकी दिंचरिया में भी सामिल हो जाएगा किलीन बैड रूम अच्छी नीद और सुकुन के बीच हमारा गहरा संबंद है अगर आपके सोने और कमरा सुक्ष होगा तो मन शानत रहेगा और नीद आसानी से आएगी गहरी नीद के लिए आप बैड रूम में हलका इंस्टूमेंटल म्यूजिक भी चला सकते हैं जिससे बानशिक शानती मिलेगी और नीद जल्दी आएगी दिन भर काम करने के बाद अगर आप अपने आराम के छड़ों में भी कम्प्यूटर या फोन से चिपके रहते हैं तो उनसे थोड़ी दूरी बना लें कम से कम सोने से पहले कम्प्यूटर या मोवाइल फोन से तो परेज करना शुरू ही कर दें इसके अलावा चाय और कॉफी जैसे पे भी रात में ना लें हेल्दी डाइट सोने से पहले एक गलास गर्म दूद लें अनिद्रा से छुटकरे के लिए यहन उसका बहुत कारगर है इसके अलावा आप चैरी खस-खस मेवे आदी कावी सेवन कर सकते हैं सोने से पहले ढेर सारा पानी पीएं मसाज सोने से पहले हाथ पैर साफ करें और फिर अपने तलवों की मसाज करें इससे सरीर का रक्त प्रवा सही रहता है और ठकान दूर होती है अच्छी नीद के लिए रोज सोने से पहले इस मसाथ से आपकी अनिद्रा की समस्या दूर हो जाएगी योगा वैसे तो सेहतमन्द सरीर के लिए योग और व्यायाम कारगर माना ही जाता है पर कुछ ऐसे योग हैं जिनने करने से नीद अच्छी आती है जैसे शवासन, वरज्जासन, ब्रहामरी, पढ़ायमादी इनने नियमित रूप से करने से अनिद्रा की समस्या से भी छुटकारा मिलेगा और ठकान पूरी तरह दूर हो जाएगी थैंक्यू फॉर वाचिंग